हेलो दोस्तों, मैं अभी अपग्रेड लर्निंग स्किल्स चैनल में आप सबका वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Microsoft Excel की पूरी इन्फॉर्मेशन, excel कहाँ काम होता है, excel किस जगह काम करता है और excel कैसे काम करता है और excel के क्या-क्या बेनिफिट है। तो आप लोगों को excel के बारे में सीखने से पहले अगर आप लोगों को से छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। माइंड में एक बात आती होगी कि आज डाटा एंट्री, डाटा एंट्री की जॉब कैसी होती है और डाटा एंट्री की जॉब कैसे मिले। डाटा एंट्री की जॉब करने के लिए आप लोगों को excel आना बहुत अनिवार्य है। तो excel आना बहुत अनिवार्य है, बहुत ज़रूरी है excel आना। और बहुत आ, कई सारे फील्डों में excel यूज़ होता है, चाहे वो ऑफिस वर्क में हो, चाहे कंपनी में हो, मल्टीनेशनल कंपनी में हो, डाटा एंट्री का काम हर जगह। और डाटा एंट्री के करने के लिए आपको excel के सीखने बहुत ज़रूरी है और excel का बहुत सारा काम आपको आना चाहिए। excel में अंदर बहुत सारी सारी चीज़ें, बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं। मैं जीरो से आपको हीरो बनाने वाला हूँ, तो आप लोग यहाँ से excel को अच्छे से पूरी वीडियो देखिएगा। इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले हम excel को यहाँ पर ओपन करना देख लेते हैं। सबसे पहले excel को ओपन करने के लिए आप लोगों को यहाँ, यहाँ पर स्टार्ट बटन पे क्लिक करोगे। स्टार्ट बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है Microsoft Excel 2007। हम यहाँ पर Microsoft Excel 2007 सीखेंगे। तो यहाँ पर अगर ओपन करने से पहले मैं इसको टास्क बार पे सेट करना चाहता हूँ, तो उसके करने के लिए आपको राइट क्लिक करोगे इसी ऑप्शन, यहाँ पर लिखा हुआ है पिन टू टास्क बार, इस पर क्लिक करते ही आपका यहाँ पर टास्क बार पे शो हो रहा है। तो आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा, यहाँ पर शो हो रहा है। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक करा, हमारा ये Microsoft Excel ओपन हो रहा है। तो हम इसको फुल स्क्रीन कर लेंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पर फुल स्क्रीन कर लिया है तो आप लोगों को अच्छे से दिख ही रहा होगा यहाँ पर Microsoft Excel. जैसे ही हम excel ओपन करते हैं तो टाइटल बार पे यहाँ पर लिखा आता है book one Microsoft Excel, title bar पे, इसे टाइटल बार कहते हैं। तो आप लोगों को यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा अच्छे से। और इसकी सबसे पहले हम इसको जान लेते हैं थोड़ा सा और ये इसको डेफिनेशन इसकी क्या होती है। तो एक मैंने डेफिनेशन यहाँ पर लिख रखी है, तो वो आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर मैंने डेफिनेशन एक दी रही है, तो इसको आप पढ़ लेना और इसको चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जिससे आप कहीं भी लिख सकते हो। तो हम excel पे आते हैं। excel पे आने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम सीखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आता है जो आपका वो आता है ऑफिस बटन। इस कोने में जो आपको दिखाई दे रहा है इसे कहते हैं ऑफिस बटन। ऑफिस बटन पे जैसे हम क्लिक करते हैं, सेव, ओपन फाइल, इस ये सारे टूल्स आते हैं। तो ओ, आपको पता ही होंगे ये टूल्स आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वगैरह में सीखे होंगे पिछले कई वीडियो में, तो आप लोग समझ ही सकते हो। यहाँ पर अगला टूल जो आता है वो है Quick Access Toolbar. ये होते हैं Quick Access Toolbar. कोई भी टूल्स को आप यहाँ से ये इन टूल्स को यहाँ पर ऊपर दिखाना चाहते हो, शॉर्ट में लगाना चाहते हो, तो आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पर लगा के। इस पर क्लिक करके इस लिस्ट पे। मैंने यहाँ पर देखो न्यू पे क्लिक करता हूँ तो न्यू का टूल्स आ जाता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे यहाँ पर टूल्स को ऐड कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला जो आता है वो है टाइटल बार। यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हो उसे कहते हैं टाइटल बार। लास्ट में ये दिख रहे हैं आपको, ये यहाँ पर मिनिमाइज मैक्सिमाइज क्लोज के टूल्स हैं। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो ये होम, इंसर्ट, पेज लेआउट जो आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, इन्हें कहते हैं हम टैब, टैब कहते हैं। होम टैब Ribbon, इनको होम टैब Ribbon कहते हैं और इनको कहते हैं ग्रुप कमांड। तो आप लोग जो देख रहे हो ये दूसरे नंबर पे, इन्हें कहते हैं ग्रुप कमांड। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा अच्छे से, ये ग्रुप कमांड कहलाते हैं, इनको ग्रुप कमांड कहते हैं। Clipboard, font, alignment, number, style, ये ग्रुप कमांड होते हैं हमारे। अब ये हमारा रो, इन्हें रो कहते हैं हमारा। इन साइड, वो साइड में जो लाइनें बनी हुई हैं उन्हें रो कहते हैं। जब कॉपियों में हमारा बना होता है, कॉपियों में जो लाइनें बनी होते हैं उन्हें रो कहते हैं। ये हमारी रो हो गई और ये हमारे कॉलम्स हो गए और ये हमारा टेबल हो गई और ये हमारे सिंगल को एक को सेल कहते हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, रो, रो और कॉलम मिला के एक सेल बनता है और हर एक सेल का नाम होता है। नाम कैसे पता चलेगा इसका? सी सिक्स। तो सी क्या है? कॉलम है। सिक्स क्या है? रो है। तो यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो इस नाम के अंदर, नेम बॉक्स के अंदर आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पर सिक्स सी सिक्स दिखाई दे रहा है, तो इसे नेम बॉक्स कहते हैं। आगे अगला करते हैं हम, अगला है formula बार। यहाँ पर कोई भी formula हम यूज़ करेंगे तो इसे यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे कि मैं मान लो यहाँ पर टू टाइप करा और नीचे टू टाइप करा और यहाँ पर मुझे formula लगाना, सबका जोड़ना है, तो मुझे इस कॉलम पे क्लिक करके यहाँ पर यहाँ क्लिक करेंगे और formula टाइप करेंगे। सम formula टोटल करने का सम formula होता है और मैंने एक संख्या ली और कॉमा लगाया, दूसरी संख्या ली, एंटर कर दिया। तो ये आप लोग देख सकते हो फोर आंसर आ चुका है। तो ये formula बार है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये formula टाइप करने का एरिया है ये। तो आप लोगों को समझ आ गया, अच्छा होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला, अगला हम देखते हैं, सेल का तो समझ ही में आ गया होगा आप लोगों को, अच्छे से समझ में आ गया होगा रो एंड कॉलम का और टेबल, formula, नेम। अगला टूल्स जो है हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। ये साइड में जो दिखाई दे स्क्रॉल डाउन है हमारा, ये पेज बड़ा हो जाता है थोड़ा से नीचे ऊपर करने के लिए हमारे काम आता है। ये टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है पोर्ट्रेट, एक होता है लैंडस्केप। यहाँ देखो साइड में करने के लिए है और ये अप डाउन करने के लिए। तो आप लोगों को इसका भी समझ में आ गया होगा। अगला जो है नीचे इसे कहते हैं यहाँ पर इंसर्ट वर्कशीट इन यहाँ पर मतलब जब भी excel ओपन करते हो बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट पहले से ही तीन वर्कशीट दिखाई देती हैं। अगर चाहो तो इन तीन को भी बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो यहाँ से वर्कशीट पे। इसकी शॉर्ट की होती है एफ शिफ्ट के साथ एफ इलेवन। तो आप लोगों को इसको भी समझ में आएगा। इन्हें कहते हैं पेज डॉक्यूमेंट। तो आप लोगों को यहाँ पर पेज डॉक्यूमेंट। अब हम सीखते हैं अगली वीडियो में, आने वाली वीडियो में हम सीखेंगे इन टूल्स के बारे में, इन यहाँ पर कैसे काम करते हैं, कैसे डाटा एंट्री करते हैं और किस तरीके से यहाँ पर शीट्स बनती हैं। आज की वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन सीखा, अगली वीडियो में हम सीखने वाले हैं डाटा एंट्री, सम का formula कैसे यूज़ करते हैं और इन टूल्सों को हम कैसे सीखते हैं। excel के आगे वीडियो में, आने वाली वीडियो में सारी आपको वीडियो मिलने वाली है। अगर आप लोगों को इस वीडियो से, I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी नॉलेज मिली होगी। तो चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.